सभी को मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है Cook with Premlata में। और कैमरामैन कृष्णा के साथ, मेरे बेटे कैमरामैन कृष्णा के साथ आप सभी को Makar sankranti की बहुत बहुत बधाइयाँ, पोंगल की बहुत बहुत बधाइयाँ और लोहड़ी की भी।
ये सुबह का समय है और मैं हम लोगों ने सभी परिवार ने नाश्ता वास्ता कर लिया है और ये नाश्ता का बर्तन है जो मैं साफ़ सफाई कर रही हूँ और इसके बाद नहा धो के खाना बनाऊँगी। तो आज Makar sankranti का दिन है तो सब पूरा परिवार ने आज मकर पर्व मनाया है और मैं आज खिचड़ी और टमाटर की, टमाटर बैंगन की चटनी और आलू गोभी मटर की सब्जी आपके साथ शेयर करूँगी। और ये देखिए पूरा अरे तैयार है सब, काट पीट के मैंने तैयार कर दिया है। और ये चावल है, चावल धोऊंगी। मैं नहा धो के आ चुकी हूँ। और ये देखिए चावल, खिचड़ी के लिए चावल धो रही हूँ। खिचड़ी के लिए कभी भी आप चावल धोएं तो थोड़ा कम ही धोएं, क्योंकि जब चावल हम लोग भात के भात के लिए चावल बनाते हैं, मतलब चावल जो भात बनता है उसके लिए चावल तो थोड़ा ज़्यादा ही रहता है, लेकिन खिचड़ी में क्या, खिचड़ी थोड़ा पतला ही रहता है, इसलिए चावल थोड़ा कम रखेंगे क्योंकि वो बढ़ता है, इसलिए चावल थोड़ा कम ही रखिएगा। और ये देखिए मैंने गैस पे डेगची रख दिया है और उसमें तेल डालेंगे। तेल जब थोड़ा गर्म हो जाए तो जीरा, जीरा डालने के बाद जीरा क्रैकल होगा, थोड़ा लाल होने से उसके बाद मैं इसमें चावल डालूँगी और चावल को थोड़ा लाल होने तक फ्राई करूँगी। और उससे क्या है ना, स्वाद बहुत अच्छा आता है खिचड़ी का। और मैं उसे अच्छी तरह से भूंजूँगी। और जिस तरह से ये देखिए, जिस तरह से थोड़ा देर तक आप उसके आंच अपना तेज़ रखिए, लेकिन ध्यान देते रहिएगा किस तरह से भूनना है। और उसमें मैं गाजर भी साथ ही साथ डाल दे रही हूँ, क्योंकि गाजर थोड़ा कड़ा होता है तो चावल के साथ वो फ्राई भी हो जाएगा और पक भी जाएगा अच्छी तरह से, इसलिए मैं साथ में ही इसे भूंज रही हूँ। और जब जीरा और जीरा जब क्रैकल हो जाए तो चावल डालिए और चावल और गाजर को अच्छी तरह से भूंज के मैं इसमें हल्दी, नमक और थोड़ा मसाले वाली खिचड़ी बना रही हूँ, इसलिए थोड़ा मसाला भी मैं इसमें डालूँगी और इसको अच्छी तरह से भूंजूँगी। और जब भुंजा जाएगा अच्छी तरह से, जब मिल जाए सब, थोड़ा खुशबू आए, तब इसमें थोड़ा पानी डालिएगा। थोड़ा नहीं, पूरा अच्छा भर के आपको जितना ज़रूरत है वो हिसाब से आप अपना हिसाब से पानी डालिए। आपको ज़्यादा थोड़ा सूखा बनाना है तो कम पानी डालिए। हम मैं थोड़ा खिचड़ी थोड़ा पतला ही बनाती हूँ, और पतला का मतलब इतना भी नहीं पतला, मतलब अपना हिसाब से थोड़ा पतला ही रखती हूँ, और इसलिए मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा ही रखा है।
और देखिए पूरी तरह से हो चुका है। और देखिए मैंने पानी डाल दिया। और पानी देखिए, आप लोग भी देखिए मैं थोड़ा पानी ज़्यादा रखी हूँ क्योंकि इसको चावल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है और ये पूरी तरह से पक जाएगा। चावल जैसे जैसे चावल पकेगा पानी अपने आप कम होते जाएगा। और दूसरी तरफ़ मैंने चटनी की तैयारी कर ली है, बैगन टमाटर की चटनी बनाऊँगी और जीरा डाल दिया मैंने। और ये देखिए प्याज डाल रही हूँ, जीरा क्रैकर हो गया, फिर इसके बाद प्याज डाली और प्याज को थोड़ा लाल होने तक भूंजूँगी। अब इसमें बैगन डालूँगी मैं। जब बैगन पूरी तरह से हल्का गल जाए तो ही टमाटर डालिएगा। अदरक लहसुन मिर्चा का पेस्ट बनाया है मैंने। प्याज अच्छी तरह से भुंजा रहा है। अब इसमें मैं बैगन डाल रही हूँ। बैगन को भी थोड़ा अच्छा से भूंजिएगा, क्योंकि बैगन थोड़ा खट्टा में करिएगा, डाल दीजिएगा टमाटर साथ ही साथ तो बैगन ठीक से भूंजेगा ही नहीं। इसलिए मैं बैगन को अच्छी तरह से भूंज रही हूँ और भुंजा जाएगा तो फिर इसमें आप देखिएगा, नमक आप चाहे तो डाल भी सकते हैं। पर ये देखिए मैंने अदरक, लहसुन, मिर्ची का पेस्ट भी साथ ही साथ डाला क्योंकि उसमें एक खुशबू आता है, जब वो पक जाएगा तो एक खुशबू आएगा। और इसको डालने के बाद मैंने नमक भी डाल दिया है, साथ ही साथ डाल दिया है। और देखिए कितना अच्छा से भुंज आ गया। और इसमें देखिए मैंने बहुत सारा टमाटर डाला है क्योंकि आज खिचड़ी का दिन है तो आज बैगन टमाटर की चटनी, खिचड़ी और सब्ज़ी बनाई है मैंने। तो खिचड़ी के साथ चटनी बहुत अच्छी लगती है, इसलिए चटनी सभी पसंद करते हैं, बच्चे भी खाते हैं तो चटनी थोड़ा ज़्यादा ही बनाया है मैंने। और पूरी अच्छी तरह से टमाटर डाला है मैंने और देखिएगा नमक भी डाला है, नमक कम हो गया था तो ज़्यादा और थोड़ा सा डाल दिए। और इसको डालने के बाद अब थोड़ा देर तक ही इसको पकाइएगा। ये देखिएगा जितना दिख रहा है उससे थोड़ा आधा हो जाएगा और बहुत अच्छी खुशबू आती है, तेल छूटने लगेगा, जो तेल है वो छूटने लगता है, तब तक आप इसको भूंजिएगा और बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी और, और थोड़ा आधा हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा। तेल जब ऊपर से लगने लगे तो तब तक उसको आपको उसको पकाना है। और देखिए साथ ही साथ खिचड़ी भी देखिए पकने के में आ गया है, पानी पूरी पूरी तरह से सूख चुकी है। और ये देखिए चटनी भी धीरे धीरे मेरा तैयार हो रहा है। मैं बैगन को दबा के देख रही हूँ कि पका है कि नहीं पका है और थोड़ी थोड़ा देर और लगेगा फिर वो पक जाएगा। मैं धनिया काट के डालूँगी, उसके बाद ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए आप कितना अच्छा से तेल ऊपर आने वाला है, आने लग गया है। और मैं दल घुटनी से भी इसको घोट रही हूँ क्योंकि इससे करने से थोड़ा और अच्छा से गाढ़ापन आता है इसमें। बैगन भी थोड़ा रहेगा तो भी थोड़ा पके जैसे हो जाएगा तो अच्छा लगता है।
और ये देखिए, मैं दूसरे बर्तन में चटनी बनने के बाद मैं दूसरे बर्तन में कढ़ाई को खाली कर रही हूँ और वो उसी कढ़ाई को मैं धो के सब्ज़ी गोभी, आलू, मटर, गाजर की सब्ज़ी जो बनाने वाली हूँ, उसी कढ़ाई में ही बनाऊँगी। और टमाटर बैंगन की चटनी जो बनाई है, उसको मैंने अलग कढ़ाई कटने में निकाल दिया है, कटोरा में निकाल दिया मैंने। और ये देखिए जीरा डाला मैंने और गोभी और प्याज डाला। प्याज जब लाल हो जाए तो आलू, प्याज जब अच्छी तरह से लाल हो जाएगा तो ये देखिए आलू को मैंने डाला है। और जब आलू भी भूनने लगेगा, आलू को अच्छी तरह से भूंजिएगा क्योंकि ये सब्ज़ी थोड़ा है जो अब जब तक उसको लाल होने तक ना भूंजिए तो मज़ा नहीं आता है। और सब्ज़ी थोड़ा लाल तक ही भूंजिएगा, भले आप सब्ज़ी में तेल कम डालें पर भूंजिएगा ज़रूर अच्छा से, क्योंकि जितना सब्ज़ी को आप फ्राई करिएगा और भूंजिएगा, ढक ढक के पकाइएगा, उतना सब्ज़ी में स्वाद आता है। और ये देखिए मैंने मटर भी डाल दिया और साथ साथ गोभी भी डाल दिया और साथ में ही पकाइएगा तो उससे क्या है, वो अपने भाप में सीझता है और बहुत जल्दी पक भी जाता है, ज़्यादा देरी नहीं लगता है। दस मिनट, कम से कम दस मिनट लगता है अगर उसको आप ध्यान दीजिए। और साथ में मैंने नमक भी डाल दिया है क्योंकि नमक डालने से क्या उसमें पानी निकलता है और पा, अपने पानी में जब पकता है तो सब्ज़ी बहुत जल्दी ही पक जाती है। अब देखिए कितनी अच्छी तरह से पक रही है। और अब देखिए, और इसमें देखिए टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट मैं साथ ही साथ डाल रही हूँ। और और उसमें क्या होता है, टमाटर अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से साथ ही साथ डाल दीजिए। और देखिए लाल होने तक उसको अच्छी से अच्छी से भूंजिएगा क्योंकि और जो अदरक लहसुन का पेस्ट है उस खुशबू आने तक ही पकाइएगा, और नहीं तो फिर वो कच्चा रह जाएगा तो स्वाद बहुत ख़राब लगता है, इसलिए थोड़ा सा अच्छा सा भूंजिएगा उसको। और उसमें आज मैं मसाले वाली खिचड़ी बना रही हूँ, इसलिए उसमें सब्ज़ी में भी मसाले डालूँगी। ऐसे तो सादा सब्ज़ी बनाने का इरादा था, लेकिन आज फेस्टिवल है बोल के थोड़ा मसाला वसाला डाल के बनाई हूँ। और ये देखिए सब्ज़ी में मसाला डाली हूँ और ये हल्दी डाल रही हूँ, एक चम्मच हल्दी है और ये मसाला है। मसाला मैंने दो तीन से चम, तीन चम्मच डाला है क्योंकि यही सब्ज़ी का आधा सब्ज़ी मैं खिचड़ी में भी डालूँगी, इसलिए इसमें मैं तीन चम्मच मसाला डाल रही हूँ। और देखिए सब्ज़ी का कलर कितना सुंदर आया है। इसी तरह से आप भी भूंजिए। आपको अगर सूखा रखना है तो सूखा रखिए, मैं थोड़ा रस वाली रखी हूँ क्योंकि रस वाले सब्ज़ी सब पसंद भी करते हैं, घर में सूखा भी आप पसंद करेंगे, लेकिन थोड़ा सा क्या है, अभी गोभी पूरी तरह से गली नहीं थी, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला है। और ये देखिए सब्ज़ी पूरी तरह से तैयार है। आप इसमें धनिया ही डालने का ये है, लेकिन मैं थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा और भाप में पकाऊंगी ताकि वो गोभी जो नहीं पका है वो पूरी तरह से पक जाए। और जब गोभी पूरी तरह से पक जाएगी तो मैं मैं करूँगी। ये देखिए धनिया है जो मैं खिचड़ी में भी डालूँगी, गोभी सब्ज़ी में भी डालूँगी और टमाटर की चटनी में भी डालूँगी, इसलिए मैंने धनिया बहुत ज़्यादा सा ही काटा था। और ये देखिए सब्ज़ी पक के तैयार हो चुकी है और मैंने उसे धनिया डाल चुक, डाल दिया है। और ये टमाटर की चटनी है, इसमें भी मैंने धनिया डाला है। और ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है। और ये देखिए खिचड़ी खिचड़ी भी मेरी तैयार है। और इस, इसमें भी मैंने धनिया डाल दिया है। और जो मेरी छोटी सी गुड़िया बेटी है, वो मसाला खिचड़ी थोड़ा भी पसंद नहीं करती है। उसके लिए मैंने खिचड़ी अलग से ही निकाल दिया था, क्योंकि वो पहले बोल रही थी कि मम्मा मैं नहीं खाऊंगी मसाला खिचड़ी, मुझे तीखा लगता है, इसलिए मैंने उसके लिए सादा खिचड़ी निकाल दिया था। उसके बाद मैंने जो सब्ज़ी है वो खिचड़ी में डाला तो मसाला खिचड़ी बन के तैयार हो गया। और उसको तीखा लगता है इसलिए वो बोली थी कि इसलिए मैंने उसके लिए हटा दिया। और ये देखिए सब्ज़ी जितना आपको कम ज़्यादा जैसा लगे उस हिसाब से आप डालिए और बना के तैयार करिए। अब खाने के लिए सब बैठ चुके थे, इसलिए मैंने गरम गरम पापड़ भी तला। और ये देखिए खिचड़ी, चटनी, सब्ज़ी और ये देखिए पापड़ गरम गरम सब। इसी तरह से आज का मेरा दोपहर का वीडियो है। Please like and subscribe, share और कमेंट करिए और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you. और गरम गरम खाने के लिए सब बैठे हुए हैं। और ये देखिए मैंने गरम गरम पापड़ भी तल दिया है। और यही है मेरा वीडियो आज का। बाय।